भारतीय मसाले में मिलावट का शक, अमेरिका ने खरीदने से किया इनकार। एमडीएच ब्रांड द्वारा बेचे जाने वाले सांभर मसाले का मिश्रण अमेरिकी स्वास्थ्य नियामक एफडीए की जांच के घेरे में आ गए हैं। अमेरिकी दवा नियामक ने इन मसालों में Salmonella Bacteria के संक्रमण की शंका जताई है। बता दें, इस बैक्टीरिया के कारण अमेरिका में फूड पॉयजनिंग के मामलों की शिकायत बढ़ने की बात बताई गई है। इस बैक्टीरिया का संक्रमण मसालों के अलावा मछली, मांस, दूध, अंडे और सब्जियों जैसे अन्य खाद्य उत्पादों में भी हो सकता है। हालांकि भारत की लोकप्रिय मसाला कंपनी के ये उत्पाद उत्तरी कैलिफोर्निया स्थित रिटेल स्टोर में बेचे जा रहे थे। दरअसल अमेरिकी फूड रेगुलेटर संस्था ने भारत के इस फेमस कंपनी के सांभर मसाले में साल्मोनेला नाम का बैक्टीरिया पाया है। US food and drug authority ने अपने बयान में कहा है कि सर्टिफाइड लैब में जांच करने पर मसाले में Salmonella Bacteria पाया गया है। एफडीए ने इसकी जांच बाजार से आई शिकायत के बाद शुरू की थी। हालांकि जांच में बैक्टीरिया पाने के बाद कंपनी ने अपने उन मसालों को वापस मंगा लिया है। अमेरिकी खाद्य एवं दवा प्रशासन ने वर्ष 2009 से 2013 के बीच निर्यात किए मसालों और अन्य खाद्य उत्पादों में ये बैक्टीरिया पाए जाने को लेकर भारत स्थित निर्यातक फर्मों की रेड लिस्ट तैयार की है। अब इन फर्मों के खिलाफ बिना भौतिक परीक्षण के प्रतिबंधात्मक कार्रवाई की जा सकती है। बता दें, एफडीए के मुताबिक संक्रमण वाले मसालों की सूची में जीरा, धनिया, हल्दी, अजवाइन, तुलसी और काली मिर्च सहित शिमला मिर्च शामिल है। इनमें से करीब सात फीसदी मसालों में Salmonella Bacteria पाया गया है। दरअसल अमेरिका में हर साल 10 लाख से ज़्यादा लोग इस बैक्टीरिया के संक्रमण के शिकार बन रहे हैं। इस कारण डायरिया, बुखार और संक्रमण के 12 से बहत्तर घंटों तक पेट में दर्द के मामले बढ़े हैं। भारत की लोकप्रिय मसाला कंपनी के ये उत्पाद उत्तरी कैलिफोर्निया स्थित रिटेल स्टोर में बेचे जा रहे थे। हालांकि ये पहला मौका नहीं है जब कंपनी ने मसालों में अमेरिकी फूड नियामक ने Salmonella Bacteria होने की शिकायत की है। साल 2016 से 2018 के बीच में इस नियामक ने करीब 20 बार मसालों के आयात पर प्रतिबंध लगाया गया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.